पंची केक को देखो तुमने कभी इतनी आइसिंग देखी है केक को छोड़ो मेरी इच्छा है कि मैं वो शांदार गुलाबी ड्रेस पहनू इतनी सुन्दर है हर क्रिसमस पर उन्हें दोस्रों को देख कर जलन होती थी क्योंकि उनके पिताएं गरीब सुतार थे और वो उन्हें महेंगे तौफे नहीं दिला सकते थे जब वो लंबे समय तक खिरगी के बाहर चमती लाइट्स और खुश भरिवारों को देख रहे थे तब उन्हें सीडियों पर किसी के चलने की आवाज सुनाई दी मम्मी आ रही होगी जल्दी से लाइट बंद कर दो जब उन्होंने देखने के लिए अपनी आखे खुड़ी सी खोली तो वो डर के मारे चिल्ला पड़े उन्होंने देखा कि जो दर्वाजे से आई थी वो उनके मा नहीं बलकि एक ज़राओं में सी चुड़ैल दी हमारे मम्मी कहा है जरो मत बच्चो मैं तुम्हें चोट पहुँचाने नहीं आई हूँ तो फिर क्यों आई हो मैं तो एक अहसान मांगने आई हूँ मेरी बेटी बहुत बीबार है और सिर्फ वो रह से मैं नीला पंची ही उसे ठीक कर सकता है तुम्हें मेरे लिए उसे ढूनना होगा हमारे पास एक पीला पंची है शायद इससे तुम्हारी कुछ मदद हो जाए नहीं वो नीला पंची ही होना चाहिए पर क्यों? मुझे सिर्फ उस खुशी के नीले पंची की खलाशर कोई और पंची नहीं चलेगा खुशी का पंची? हाँ, वो नीला पंची सबको खुशियां देता है क्या वो सच में किसी को भी खुश कर सकता है? हमारे जैसे गरीब बच्चों को भी? हाँ, बेशक, वही तो उसका काम है यह लो मेरी जादू की टोपी इसकी शक्तियों से उस नीले पंची को ढूंड़ो लेकिन कैसे? यह टोपी तुम्हें रास्ता दिखाएगी गोड़ लाग हाँ, जैसे ही उन्हों ने उस टोपी को छुआ उनके आसपास की दुनिया अंधेरे में बदल गई दिल-दिल, तुम यहाँ हो, मुझे डर लग रहा है सब ठीक है, मैं यहाँ हो ना मेरा हाथ पकड़ो उसी वक्त, रात की रानी अंधेरे से बाहर आई चमकते हुए कपड़े पहने हुए उसकी शैतानी हसी भर जगा सुनाई दे रही थी क्या तुम मेरे अंधेरी दुनिया में उस दीले पंची को चुराने आये हो? तुम्हारी साहस की दाद देती हूँ, लेकिन दो बच्चे कैसे काम्याब होंगे जबकि अंगिनत शहजादे नाकाम्याब रहे हैं असली नीला पंची हजारों बहरूपियों के बीच में छुपा है उसे अपना बनाओ अगर बना सको तो देखो वो रहा नीला पंची नहीं रुको ये असली नहीं है उन सारे नीले पंचीयों को देखकर मिटल और टिटल को एहसास हुआ कि वो सब तो एक जैसे ही दिख रहे थे और कोई रास्ता नहीं आ जानने का कि उनमें से असली कौन था बहुत दोगों ने कोशिश की है उस नीले पंची को ठूडने की उन्होंने अपनी पूरी जिंदे की खोच में कवा दी जब तक की वो बुढ़ापे से पर नहीं गए और तुम्हारा भी फहीहाल होगा उस स्यारती जानी ने उनके सामने एक बड़ा सा आइना पेश किया आइने में देखो अभी फैसला करलो या फिर खुद को बूढ़ा होकर मरते हुए देखो यहां में क्या हो गया है हमारे बहुर्ट सफेध कैसे हो गया वाह नहीं अब हमारे क्या होगा उन दोनों बच्चों ने खुद को आइने में बूढ़ादे殼ा हमें आसर निकलना होगा अभी तुमने सही कहा है कि भागने की हिम्बत कैसे हुई तुम्हारी डर्पों को तुम मेरी अगली बली बनने वाले हो रुको जैसे ही वो बच्चे उ संधेरी दुनिया से निकले वो पहुंचकर यादों की दुनिया में उन्होंने एक पुराना सोफा देखा जिस पर दो बुड़े लोग आराम कर रहे थे अब हम कहा हैं? हम कहा हैं? क्या हम भविश्य में हैं? क्या वो दोनों हम हैं? क्या हम बुड़े होकर मर चुके हैं? नहीं, मैं ऐसे नहीं मरना चाहती मैंने थो अभी तक वो सुन्दर ड्रेस भी नहीं पहनी है मुझे भी वो केक खाने से पहले नहीं मरना है क्या आज सोमवार है मुझे बच्चे की रोनी की आवाज आ रही है वो बच्चे नहीं हो सकता वो जरूर मुर्गा होगा नहीं नहीं त्यान से सुनो क्या वो तुम्हें आवाज बूर के जैसे सुनाई दे रही है तुमने सही कहा मुझे लगता है यह हमारे पोते हैं जैसा मैंने कहा था यह तो दाल्यों दादा है क्या तुम्हें लगता है कि यह हमारे पोता-पोती है जरा ध्यान से देखू तो हाँ यह तो वही है बच्चे अपने दादा दादी से मिलकर बहुत खुश थे दादा दादी ने उनके लिए एक स्वादिष्ट केक बनाया और मिचल और चिचल ने उन्हें नीले पंची के बारे में पता आया तो ऐसे हमने उस नीले पंची को ढूंड़ना शुरू किया क्या तुम्हारा मतलब उस नीले पंची से है बच्चो ने अपनी दादी के इशारे के ओड़ लिखा और वहां था वो नीला पंची वह रहा यह कहां वहां है चलो पकड़ते हैं चलो चलते हैं रुको बच्चो थोड़ी देर और रुक जाओ क्या तुम्हें और केक नहीं चाहिए बच्चे अलवदा कहे बिना ही जाने लगे ये देख दादी की आखों से आसु बहने लगे रोने जसे कोई बात नहीं बच्चे हमेशा किसी ना किसी चीज़ के पीचे भागते रहते हैं उनके पास हमारे जैसे बूरो के लिए वक्त नहीं है दादा और दादी ने एक दुस्टी को गले लगाय और उन्हों गायब हो गए डिल डिल और मिटल दीले पंची के पीछे भागे और जैसे ही वो उसे पकडने वाले थे वो गायब हो गया तिलकोल उनके दादा दादी की तरहा ऩई पंची ये क्या हुआ उन्हें पता चला कि वो पंची उनके दादा दादी के खुशी के साथ ही गायब हो गया उसके बाद वो दो बच्चे खुशी की दुनिया में जा पहुँचे यह सोचते हुए कि उन्हें वो नीला पंची वहां मिलेगा वहां वो दोनों एक पेटू आदमी और एक लालची औरत से मिले मैं दुनिया के सबसे खुश आदमी हूँ क्योंकि मुझे जो खाना चाहिए मैं खा सकता हूँ क्योंकि खाना किसे चाहिए जबकि तुम हरे पास इतने सारे कीमती जवाहराथ हैं तुम ऐसा कैसे कह सकती हो खाने से बैतर कुछ नहीं होता वैसे और जवाहराथ खाने से बढ़कर नहीं है वो दोनों इतने खुश नहीं लग रहे थे लेकिन फिर भी उन बच्चों ने उन्हें उस नीले पंची के बारे में पुछा क्या आपने वो नीला पंची का यह देखा है कैसा नीला पंची मुझे दिखाओ मैं अच्छे से सौस में भून दूंगा मेरी लिए वो पंच छोड़ देना मुझे मेरी नई हैट के लिए नीला रंग चाहिए उस खुशी के नीले पंची के होते हुए आप किसी और चीज को कैसे देख सकते हो नीला पंची मुझे तो बस खाते रहना है जब तक मैं फट नहीं जाता उसके लिए मुझे तुमारे नीले पंची की ज़रूरत नहीं है मेरे पास उस पेकार पंची के लिए वक्त नहीं है मुझे और जवहरा ढूनने हैं और कपड़े भी ताकि मैं खुद को सुन्दर और जवान रख सकूँ तुम्हें क्या लगता है मुझे पर रूपी अच्छे लगेंगे या लेकिन क्या ये खुशी की दुनिया नहीं है ये नीले पंची का घर होना चाहिए खुशी तो तुम कहोगी बेटा ये तो दुख की दुनिया है या वो देखो उस पर दुख की दुनिया लिखा था लेकिन हमने बदल दिया क्या उस लालची औरत के शब्दों से दुखी हो कर उन बच्चों ने उस चड़ेर की तोपी का इस्तिमाल किया कि इस पार वो दोनों वहीं जा पहुंचे जहां से उन्होंने शुरुवात की थी घर पर या यह हमारा कमरा नहीं है लगता है हमें घर भेज दिया गया है बिना उस नीले पंची को ढूंडे उस चुड़ेर के वापस आने पर हम उससे क्या कहेंगे ओ नहीं अगर उसने मुझे मेंड़क में बदल दिया तो मझे चिपचिपा मेंड़क नहीं बढ़ना अगर हम अपने पीले पंची को रंग दे तो क्या तुम्हें लगता है यह काम करेगा वह बच्चा उस पिंजरे तक गए और यह देखकर चौंग गए कि वह पंची पीला नहीं था बल्कि नीला था नीला पंची यहां है अचानक पिंजरेल सामने आ गई बोलो बच्चों क्या तुमने मेरे लिए देले पंची को पकड़ा सच कहूं तो हम उसे ढून नहीं पाए वो बस हमारे घर पर ही रुका था इससे आप अपनी बेची की बिमारी को ठीक कर दीजिए क्या तुम सच में मुझे ये दे रहे हो ये तुम्हें खुश कर सकता है लेकिन हम पहले से ही खुश है सही कहा मेजर मैं तुम दोनों की शुक्र गुजार हो तुम्हें पता चल गया है कि असली खुशी सिर्फ प्यार समझ और स्विकारने से ही मिलती है अब तुम दोनों हमेशा खुश रहोगे बच्चों ये क्याकर चुडैल कायब हो गई जब चल्टिल और मिटल अगली सुबा उठे तो सबसे पहले उन्होंने देखा कि वो पीला पंची अपने पिंचरे में वापस आ गया था फिर टिल टिल और मिटल को पता चला कि वो सब एक सपना था उन्हें उस चुडैल के शब यान आए और उनके पीले पंची की आवाज सुनते हुए उन्हें हैसास हुआ कि वो सच में कितने खुश थे